Good morning to all of students. Chapter nine हमारा कंप्लीट हो चुका है और आज हम chapter ten that is gravitation और उसका ये पहला पार्ट है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इलेवेंथ क्लास में भी काम आएगा। आज पहले इसका मीनिंग हम समझेंगे कि ग्रेविटेशन या फिर ग्रेविटेशनल फोर्स या फिर ग्रेविटी क्या है। उसके बाद हम नेक्स्ट टाइम एक छोटा सा डेरिवेशन भी होगा। तो चलिए सबसे पहले इसको हम समझते हैं, किसने क्या इसके बारे में हमें आइडिया दिया। देखिए, सबसे पहले हमारे जो सर आइजैक न्यूटन थे, उन्होंने ये ग्रेविटेशनल फोर्स या ग्रेविटेशन टर्म या फिर ग्रेविटी इसके बारे में एक्सप्लेनेशन दिया। शुरुआत से बताता हूं कि कैसे क्या हो रहा था कि जैसे हमारे साइंटिस्ट न्यूटन इस फिगर में आपको दिखाई दे रहे हैं, वो पेड़ के नीचे बैठे हुए थे, कुछ स्टडी कर रहे थे, कोई कहता चाय पी रहे थे, कुछ भी कर रहे हो, वो पेड़ के नीचे बैठे हुए थे और उनके ऊपर एक सेब आकर के गिरा। तो वहीं से उन्होंने सोचना शुरू किया कि ये जो सेब है, एप्पल है, इस पेड़ से गिर के अर्थ की साइड, अर्थ की सरफेस की साइड, यानी कि उसके सिर पे आकर के गिरा, ये कह लो चाहे आप ये कह दो कि अर्थ की सरफेस की तरफ आकर के गिरा। तो वहीं से सर आइजैक न्यूटन ने सोचना शुरू किया कि ये जो सेब है ये अर्थ की सरफेस की तरफ, नीचे की तरफ ही क्यों आया, ये आसमान की तरफ क्यों नहीं गया। तो इसका मतलब उन्होंने आइडिया लगाया, उन्होंने सोचा इसका मतलब कि जो हमारी अर्थ है वो चीजों को अपनी ओर अट्रैक्ट करती है। फिर बैठे-बैठे उन्होंने और सोचना शुरू किया कि ऐसे तो अर्थ मून को भी अट्रैक्ट कर सकती है, कि मून भी हमारी अर्थ की सरफेस पे आकर के गिर जाएगा। लेकिन डेली लाइफ में हम देखते हैं ऐसा होता तो नहीं है। तो और उन्होंने ऐसा उसके बारे में विचार किया तो पाया कि इस दुनिया में हर एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है। यानी कि उन्होंने क्या निष्कर्ष निकाला, रिजल्ट निकाला कि अगर दो ऑब्जेक्ट, ये पहला ऑब्जेक्ट है, ये दूसरा ऑब्जेक्ट है, अगर इनको कुछ दूरी पर रखा जाएगा तो ये एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। और इसी टर्म को, यानी कि ये जो दोनों ऑब्जेक्ट्स के बीच में एक तरह से फोर्स जो दिखाई दिया गया अट्रैक्शन वाला, इसी को नाम दिया गया ग्रेविटेशनल फोर्स या ग्रेविटेशन। क्लियर? तो देखिए जो हमारी फिगर में अर्थ आपको दिखाई दे रही है और यहाँ पे मून आपको दिखाई दे रहा है, इसका मतलब गर्त जो आपकी अर्थ है उसकी अलग ग्रेविटी है, जो मून है उसकी अलग ग्रेविटी है, दोनों एक दूसरे को खींच रहे हैं, तभी तो ये जो मून है एक सर्कुलर पाथ में चारों ओर रोटेट हो रहा है। अदरवाइज देखो क्या होता है कि अदरवाइज अगर यहाँ पे ये जो ग्रेविटेशन फोर्स है ये नहीं होता तो ये मून एक सीधी रेखा में आगे निकल लेता, घूमता नहीं चारों ओर, आगे निकल लेता एक स्ट्रेट पाथ में। क्लियर कि कैसे? ऐसे मान लीजिए ये गोलाकार रास्ता है, उसके अंदर ये मून घूम रहा है, ये हमारी अर्थ है, ठीक है, तो ये ऐसे सीधा निकल लेता, ऐसे जाने की बजाय ऐसे नहीं घूमता, ऐसे निकल लेता। कब? अगर इन दोनों के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स ना होता तो। क्लियर? तो यहां से उन्होंने आइडिया लगाया कि ऑब्जेक्ट्स के बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जिस्ट करता है और वो फोर्स डिपेंड करता है उन ऑब्जेक्ट्स के मासेज पे कि इसका मास कितना है और इसका मास कितना है। क्योंकि वहां से उन्होंने ये भी सोचना शुरू किया कि ये जो एप्पल है ये ही अर्थ की सरफेस की तरफ क्यों आया, हमारी अर्थ इस एप्पल की तरफ क्यों नहीं गई। तो उन्होंने इस चीज का भी जवाब दिया कि अर्थ का जो साइज है, जो मास है, इस सेब के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है, तो जिसका मास जितना ज़्यादा होगा वो उतने ही ज़्यादा फोर्स से उस चीज़ को अट्रैक्ट करेगी। तो अर्थ का मास ज़्यादा होने की वजह से इसने इस एप्पल को अपनी ओर अट्रैक्ट किया। हालांकि एप्पल ने भी फोर्स लगाने की कोशिश की अर्थ की सरफेस के ऊपर, लेकिन साइज छोटा होने की वजह से, बहुत कम होने की वजह से वो वाला फोर्स इतना ज़्यादा हमें देखने को नहीं मिला, उसका इफेक्ट इतना ज़्यादा देखने को नहीं मिला। देखो बेसिकली चार तरह के फंडामेंटल फोर्सेस अवेलेबल हैं, gravitational force, electromagnetic force, weak nuclear force और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। तो इन चारों में से जो सबसे वीक फोर्स है वो ग्रेविटेशनल फोर्स है, इसका हमें इतना ज़्यादा पता नहीं चलता। समझेंगे हम इस टॉपिक को और क्लियर। एक और फिगर आपको दिखाई गई है इसको समझने के लिए कि जैसे यहाँ पे फिगर में आपको एक लड़का दिखाई दे रहा है, इसने क्या है, एक रस्सी की हेल्प से एक पत्थर के टुकड़े को बांध रखा है और ऐसे इस डायरेक्शन में वो इसको रोटेट कर रहा है। अगर मान लीजिए किसी पॉइंट पे यहाँ पे आकर के मान लीजिए ये इसको ऐसे घुमा रहा था और यहाँ पे आकर के मान लीजिए इस लड़के ने इस रस्सी को छोड़ दिया, तो क्या देखने को मिलेगा, ये ऐसे ऐसे की बजाय ये ऐसे स्ट्रेट पाथ में एक टेंजेंट, टेंजेंट मतलब टच करती हुई लाइन, ये सर्कल है मान लीजिए और यहाँ इस पॉइंट को टच करती हुई कोई लाइन, स्ट्रेट लाइन ऐसे जाएगी तो उसको हम टेंजेंट बोलेंगे, ध्यान रखिएगा। यानी कि एक स्ट्रेट पाथ में वो आगे निकल जाता अगर इस पॉइंट पे हम रोटेट करते हुए लाते उसको और छोड़ देते तो, यानी कि अब भी ये, ये पाथ फॉलो नहीं करता। सर्कुलर पाथ, ये कैसा पाथ है, सर्कुलर पाथ फॉलो नहीं करता, वो टेंजेंशियल पाथ में आगे निकल जाता। तो इसका मतलब क्या है कि ये जो पर्सन है, ये जो लड़का है, ठीक है, इसकी वजह से, इसकी वजह से क्या है, इस पत्थर के ऊपर अंदर की तरफ एक फोर्स लग रहा है जो इस पत्थर को ऐसे गोल सर्कुलर पाथ में घूमने के लिए मजबूर कर रहा है। तो यही वो फोर्स है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जो इस पत्थर के ऊपर अंदर की तरफ लग रहा है और इसी फोर्स को ग्रेविटेशनल फोर्स या फिर इसको सेंट्रीपिटल फोर्स नाम दिया जाता है। ध्यान रखिएगा, एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है जो कि बाहर की तरफ लगता है और जो अंदर की तरफ लगता है उसको आप सेंट्रीपिटल फोर्स कहेंगे। और दूसरे वर्ड में सेंट्रीपिटल फोर्स को आप यहाँ पे एज ए ग्रेविटेशनल फोर्स कह सकते हैं। यानी कि सेम वे के अंदर यही वो सेंट्रीपिटल फोर्स है या ग्रेविटेशनल फोर्स है जो हमारे मून के ऊपर लगता है और जिसकी वजह से वो गोल गोल रास्ते में घूमने के लिए मजबूर है।
क्या ये सिर्फ मून के ऊपर ही लग रहा है, मून और अर्थ के बीच में ही है? नहीं, न्यूटन ने और भी हमें बताया, ऐसे और भी प्लेनेट्स हैं। हमारा सोलर सिस्टम लगा लीजिए, उसके अंदर भी काफ़ी प्लेनेट्स हैं, यानी कि हमारा सन और अर्थ लगा लो, क्लियर। वहां पे अर्थ भी हमारे सोलर के चारों रोटेट करती है। और जो अलग प्लेनेट्स हैं जैसे नेपच्यून है, मरकरी है, मार्स है, वो भी ऐसे सर्कुलर पाथ में सूरज के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। सब किसकी वजह से है? ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से। और ध्यान रखिएगा, जो चार फोर्सेस मैंने थोड़े जल्दी जल्दी में आपको बताए थे, gravitational force, weak nuclear force, electromagnetic force और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, उन सब में से ग्रेविटेशनल फोर्स सबसे कमजोर है और इसका नेचर हमेशा अट्रैक्टिव इन नेचर होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स रिपल्सिव भी हो सकता है, लेकिन ग्रेविटेशनल फोर्स की खासियत ये है कि ये हमेशा अट्रैक्शन टाइप ही होगा, यानी कि दो ऑब्जेक्ट्स को आप नज़दीक नज़दीक रखेंगे तो वो और एक दूसरे के नज़दीक आना पसंद करेंगे, दूर नहीं जाएंगे। तो इस संसार के अंदर हर कोई वस्तु दूसरे वस्तु को नज़दीक लेना चाहेगी अपने आप को उस दूसरी वस्तु के, यानी कि ग्रेविटेशनल फोर्स देखने को मिलेगा। सबसे कमज़ोर है चार फोर्सेस में, इतना ज़्यादा इफेक्ट हमें दिखाई नहीं देता, इसलिए इसको बोला जाता है it is always attractive in nature. और थोड़ा सा हम इसके बारे में स्टडी करते हैं। अब डेफिनेशन की बात करते हैं हम कि what is gravitation. अब फटाफट देखिएगा कि ग्रेविटेशन क्या है। ग्रेविटेशन कहो या सिंपली जस्ट इसको ग्रेविटी कहो, is the force of attraction between any two bodies. ये दो वस्तुओं के बीच में देखा जाने वाला ऐसा एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, ठीक है, जो कि दो बॉडीज के बीच में एग्जिस्ट करता है, एक के बीच में नहीं होगा, अकेला अपने खुद के ऊपर नहीं होगा, दो वस्तुओं के बीच में देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ आप ये भी चीज ध्यान रखिएगा कि ये जो आपके पास में ग्रेविटेशनल फोर्स है, इन दोनों के बीच में जो देखने को मिल रहा है ऑब्जेक्ट वन और ऑब्जेक्ट टू, न्यूटन ने इतना तो बताया ही साथ के साथ में कि इनके मास के ऊपर डिपेंड करता है एम वन एम टू, और साथ के साथ इनके बीच में डिस्टेंस कितनी है उस पर भी डिपेंड करता है। यानी कि अगर ये डिस्टेंस ज़्यादा होगी ना तो ग्रेविटेशनल फोर्स इतना ज़्यादा हमें देखने को नहीं मिलेगा, अगर डिस्टेंस कम होगी तो देखने को मिलेगा।
क्लियर? यानी कि उनके मासेस पे और डिस्टेंस पे भी डिपेंड करता है ग्रेविटेशनल फोर्स। कल मैथमेटिकल करेंगे तब आप देखिएगा। क्लियर? लिखा हुआ है कि force is too weak to be observe due to very large distance of the separation. अगर डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होगी तो, तो फोर्स जो है उनके बीच में बहुत कम देखने को मिलेगा। This force was first observe by Sir Isaac Newton. बताया गया सेब गिरता हुआ जब उन्होंने देखा तो सोचना शुरू किया, थ्योरी दी उन्होंने, और इसी वजह से इसको कहा जाता है Newton's law of gravitation in the year 1680। ठीक है, उन्होंने और भी बताया कि जनरली ये जो ग्रेविटेशन है ये दो तरह से एग्जिस्ट करता है। कैसे कैसे, एग्जाम्पल्स के साथ समझिएगा इसको, और आज इतना एक दो मिनट में हम इसको ख़त्म कर देंगे कि ग्रेविटेशन में भी the attraction of objects by earth. Gravitation एक आपको देखने को मिलता है हमारी अर्थ की सरफेस पे, कि जहां पे अर्थ चीज़ों को अपनी ओर अट्रैक्ट करती है। सबसे सिंपल एग्जाम्पल आपको गिवन है, थ्योरी आप लिख सकते हैं, मैं एग्जाम्पल आपको समझाता हूं कि जैसे मान लीजिए बॉल है, पहले आपने इसको ऊपर फेंका, ये एक मैक्सिमम हाइट तक जाएगी, उसके बाद क्या देखने को मिलेगा, मैक्सिमम हाइट पे पहुंचने के बाद वो बॉल वापस अर्थ की सरफेस की तरफ आती है। क्लियर? वापस अर्थ की सरफेस की तरफ आती है मैक्सिमम हाइट पे पहुंचने के बाद, सेम Point पे आ जाती है जहां से आपने, यानी कि ग्राउंड से आपने फेंका था, पहले मान लो ग्राउंड पे थी वो, आपने उसको उठाया ऊपर फेंका, मैक्सिमम हाइट पे पहुंचने के बाद वापस उसी Point पे आएगी। क्यों आई? अर्थ के ग्रेविटेशनल इफेक्ट की वजह से, अर्थ की ग्रेविटी की वजह से, अर्थ के द्वारा ग्रेविटेशनल फोर्स जो प्रोड्यूस हुआ है उसकी वजह से। क्लियर? तो ये तो था अर्थ की सरफेस के ऊपर। दूसरा है ग्रेविटेशन में be attraction of objects in outer space. Outer space का मतलब जो बाहर का हमारा वातावरण है, क्लियर, जो यूनिवर्स, स्पेस, वहां पे भी देखने को मिल सकता है। एग्जाम्पल से आप समझेंगे कि force of attraction between other planets and sun. देखते हैं ना आप, सूरज और अदर प्लेनेट्स उसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं, वो भी किसकी वजह से है? ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से है। अर्थ के चारों ओर मून चक्कर लगाता है एक सर्कुलर पाथ के अंदर, ये भी है ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से। तो देखिए यहाँ पे सन है, अर्थ है, इन दोनों के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स है, तो इसकी वजह से ये स्ट्रेट, अ, पाथ की बजाय एक सर्कुलर पाथ के अंदर मूव कर रही है। तो जब सर्कुलर पाथ में मूव करेगी तो ध्यान रखिएगा उसकी कुछ वेलोसिटी में चेंज देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि हर Point पे उसकी अलग-अलग डायरेक्शन देखने को मिल रही है, यानी कि change in direction, change in position, change in velocity देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से एक्सेलरेशन आपको देखने को मिलेगा। हर Point पे अलग-अलग डायरेक्शन देखने को मिलेगी सर्कुलर पाथ के अंदर। क्लियर? जैसे कहा जाए मान लो आपको कि अर्थ जब इस Point पे पहुंचती है तो इस Point पे उसकी पर्टिकुलर डायरेक्शन क्या होगी, इस डायरेक्शन में अगर रोटेट कर रही है तो ये होगी। क्लियर? जैसे बोला जाए कि इस पर्टिकुलर Point पे क्या होगी, अगर वो इस डायरेक्शन में ऐसे रोटेट करी तो ऐसे आपको स्ट्रेट लाइन शो कर देनी है। बोला जाए कि इस पर्टिकुलर Point पे क्या होगी तो ऐसे एक टेंजेंट आपको ड्रॉ कर देनी है। बोला जाए कि इस पर्टिकुलर Point पे डायरेक्शन क्या होगी तो ये आप ऐसे टेंजेंट आप ड्रॉ कर देंगे। ये टेंजेंट आपको मालूम होना चाहिए कि टेंजेंट क्या है। किसी सर्कुलर पाथ पे कोई Point दे दिया जाए और उसको टच करती हुई एक ही लाइन खींचना, ठीक है, इस Point को टच करती हुई एक लाइन खींचना, उसको हम टेंजेंट कहते हैं। तो ये आप लोगों ने देखा कि अंदर की तरफ जो लग रहा है वो है ग्रेविटेशनल फोर्स और जो बाहर की तरफ है वो है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। ग्रेविटेशनल फोर्स का ही दूसरा नाम है सेंट्रीपिटल फोर्स। इसको क्या बोलते हैं? Centripetal force. और बाहर की तरफ जो लगता है उसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो ये दोनों एक ही चीज है, ये अलग है। क्लियर? तो आज के लिए इतना ही। कल छोटा सा डेरिवेशन हम करेंगे। Thanks for watching the video.